गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Manish Pandey business mathematics and statistics के क्लास में आप लोगों का स्वागत करता हूँ। बिजनेस मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स जो कि अपने आप में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, आज हम उसको स्टार्ट करते हैं। शुरुआत करने से पहले जो सबसे हम पहला काम है जो करना हमें जरूरी है वो है Syllabus Discussion, क्योंकि अगर हम सिलेबस को नहीं समझते हैं तो पढ़ने में कोई मजा नहीं आएगा। तो हम देखते हैं कि इस पेपर में हमें क्या-क्या पढ़ने को मिलेगा। तो ये पेपर जो है दो हिस्सों में बटा हुआ है। पहला हिस्सा जो है जिसे ग्रुप ए कहते हैं वो कॉमर्शियल मैथमेटिक्स का है और इसमें हमें 60 मार्क्स मिलने वाला है। दूसरा हिस्सा जो है वो है स्टैटिस्टिक्स का, वो उसमें हमें 40 मार्क्स पढ़ने को मिलेगा। यानी कि ये दोनों मिलके तैयार होता है group A commercial mathematics and group B statistics. तो कॉमर्शियल मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स यहाँ हमारा पूरा होता है और इसमें 60 प्लस 40 is equal to 100 marks है। तो अब हम देखते हैं कि कॉमर्शियल मैथमेटिक्स में हमको क्या मिलने वाला है। कॉमर्शियल मैथमेटिक्स जिसमें हमें 60 मार्क्स है, उसमें यूनिट 1 में 15 मार्क्स है और उसमें क्या क्या है, मैट्रिक सिस्टम। मैट्रिक सिस्टम में यानी कि मेजरमेंट्स के बारे में, यहाँ पे हम लोग मेजरमेंट्स को एक बार स्टडी करेंगे, कन्वर्ट कैसे करते हैं, किलोमीटर डिस्टेंस को अलग-अलग यूनिट्स में कैसे कन्वर्ट करते हैं, वेट्स को कैसे कन्वर्ट करते हैं, ये सब चीज़ों को हम यहाँ पे देखेंगे। तो ये इसका आइडिया हमें पहले से भी है, हम लोग लोअर क्लासेस में भी ये पढ़े हुए हैं, बस उसको एक बार हम लोग रिपीट करेंगे। दूसरा है रेशन एंड प्रोपोर्शनल। तो रेशनल एंड प्रोपोर्शनल जो है ये भी हम लोग पहले पढ़े हुए हैं। अगर कोई बंगाली मीडियम से है तो अनुपात समानुपात जो है हम लोगों ने लोअर क्लासेस में स्टडी किया हुआ है, वो हमें एक बार यहाँ पे फिर से मिलने वाला है। तो इसमें भी नया कुछ नहीं है, बस हम लोग पहले का मैथमेटिक्स वाला पेपर को, पहले का अरिथमेटिक को हम लोग थोड़ा बहुत अगर याद रखते हैं तो ये पेपर हम लोग इजीली इस यूनिट को भी कंप्लीट कर सकते हैं। तीसरा प्रॉफिट एंड लॉस, जो कि अपने आप में एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। प्रॉफिट और लॉस, इसमें हमें ये चीज पहले भी पढ़े हुए हैं और ये बहुत ही इजी टॉपिक है। इसको पढ़ने के लिए हमें कोई भी उतना ज़्यादा मेहनत करने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये प्रॉफिट एंड लॉस आज की डेट पे हम लोग थोड़ा बहुत हर कोई ही समझते हैं। उसके बाद आता है मिक्सचर। मिक्सचर में क्या होता है कि मान लो दो तरह के आइटम्स हैं, जैसे दो लिक्विड्स हैं, अगर वहाँ पे मिल्क और वाटर का मिक्सचर किया जा रहा है तो वो एक रेशियो प्रोपोर्शन जो होता है वो हम लोग इसमें देखेंगे कि किस तरह से मिक्सचर का प्रोपोर्शन हम लोग निकालते हैं, मिक्सचर को हम लोग किस तरह से स्टडी करते हैं। तो ये भी कोई वैसा टफ नहीं है, हम लोग आराम से कर सकते हैं। तो ये यूनिट वन में हम लोगों को चार यूनिट्स हैं जिसमें फिफ्टीन मार्क्स हम लोगों को मिलने वाला है। यूनिट टू जो कि जिसमें हमें मेंसुरेशन ऑफ रेक्टिलिनियर फिगर्स, इसमें हम लोग मेजरमेंट करेंगे और इसमें दो तरह का, एक होता है मेजरमेंट ऑफ रेक्टिलिनियर फिगर्स जिसमें triangle, quadrilateral, parallelogram, rectangle and rhombus आता है। वहीं मेंसुरेशन ऑफ सॉलिड फिगर्स में cuboid, cube, cylinder, cone and sphere. तो इसमें ये पांच पांच आइटम्स का हम लोग मेजरमेंट्स कैसे करते हैं, एरिया कैसे निकालते हैं, ये सब चीजों को हम लोग स्टडी करेंगे। तो ये पहले भी हम लोग का इसके बारे में आइडिया है। जब हम लोग ट्रायंगल बोलते हैं तो हमारे सामने, हम आंखों के सामने एक ट्रायंगल का पिक्चर आ जाता है। क्वाड्रिलेटरल्स की बात करें, पैरेललोग्राम की बात करें तो अपने आप, जो क्यूब की बात करें तो भी आ जाता है, सिलेंडर। तो ये हमारा जाना पहचाना ही टॉपिक है, बस इसको हम लोग फिर से एक बार समझ और थोड़ा सा समझेंगे। यूनिट थ्री जिसमें ट्वेंटी मार्क्स है, यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे लॉ ऑफ इंडाइसेस। इसमें मैथमेटिकल चीजों को थोड़ा स्टडी करेंगे, logarithm, quadratic equation, real number system और concept of linear function and simple problems. ये पांच यूनिट्स, ये भी हम लोगों ने लॉगरिथम भी किया हुआ है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन हम लोग पहले भी कर चुके हैं, रियल नंबर सिस्टम के बारे में हमें आइडिया है ही, क्लास नाइन टेन में हम लोग इसको भी पढ़ चुके हैं, and concept of linear function and simple problems. तो इसमें ऐसा एक भी टॉपिक नहीं है जो हम पहले नहीं पढ़ के आ चुके हैं। इसीलिए मेरे हर एक टॉपिक के Discussion में आप लोग ये सुनेंगे कि हम लोग ये पहले पढ़ चुके हैं, क्योंकि अगर आप लोग एट नाइन टेन का बुक्स उठा लें तो इसमें से मैक्सिमम पोर्शन हम लोग उसी क्लास में पढ़ चुके हैं। एक दो तो ऐसा भी मिलेगा जो हम लोग उससे पहले भी पढ़े हुए हैं। उसके बाद आता है यूनिट फोर जो कि है idea of Cartesian coordinate geometry. तो एक ज्योमेट्री का छोटा सा हिस्सा हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, ये आ, होता है यूनिट फोर। तो ये चार यूनिट्स मिला के हम लोगों का सिक्सटी मार्क्स होता है।
थोड़ा हम लोग ध्यान से करेंगे तो ये 60 में हम लोग 60 इजीली स्कोर कर सकते हैं। नेक्स्ट ग्रुप बी जो है, जो कि है स्टैटिस्टिक्स। स्टैटिस्टिक्स में हमें यूनिट वन में मिलने वाला है इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन ऑफ स्टैटिस्टिक्स, जो क्लास नाइन में हम लोग पढ़ चुके हैं। स्टैटिस्टिक्स क्या है, स्टैटिस्टिक्स का फंक्शंस क्या है, स्टैटिस्टिक्स का स्कोप क्या है, स्टैटिस्टिक्स का यूजेस कहाँ पे है, डेफिनेशन जो है स्टैटिस्टिक्स का अलग-अलग डेफिनेशंस के बारे में। तो ये हम लोग यूनिट फाइव सिक्स मार्क्स है, छोटा सा यूनिट है, पूरा का पूरा थ्योरी है। पाँच छह क्वेश्चंस को अगर हम लोग समझ लेते हैं तो पूरा का पूरा स्टैटिस्टिक्स हमें समझ में आ जाता है, इसका ये यूनिट क्लियर हो जाता है। यूनिट सिक्स जो कि है statistical enquiry and collection of data. अब आता है उसके बाद डाटा को कलेक्ट कैसे किया जाता है। इस यूनिट में हम लोग कलेक्शन ऑफ डाटा के बारे में जानेंगे, जो ऑलरेडी क्लास नाइन में आप लोग कर चुके हो। क्लास नाइन में ये जो चीजों को पढ़ा है थोड़ा और उसको अप टू डेट करेंगे बस, और कुछ नहीं है। यहाँ पे ऐसा नया कुछ नहीं मिलने वाला है। जैसे हम लोग मोबाइल के एप्लीकेशंस को अप टू डेट करते हैं, करने के बाद पता चलता है कि एक या दो चीजें उसमें थोड़ा सा इम्प्रूव हुआ है और बाकी सब के सब पहले जैसे ही है। तो ठीक उसी तरह से अगर आप लोग एट नाइन टेन का मैथ्स आप लोगों ने किया हुआ है तो उसी का अप टू डेट वर्जन है क्लास इलेवन का आप लोगों का business mathematics and statistics. Unit seven जो होता है classification and tabulation of data, जो हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, ये भी हम लोग पहले कर चुके हैं। टेबल डाटा को टेबुलर फॉर्म में कैसे डालते हैं, फ्रीक्वेंसीज जो बांग्ला मीडियम में बारंबारता जो करते हैं, कैस, किस तरह से हम लोग एक डाटा को टेबल में डालते हैं, टेबल्स किस किस तरह के होते हैं, क्लासिफिकेशन डाटा को हम लोग किस तरह से क्लासिफाई करते हैं, ये सब चीज़ों को हम यहाँ पे समझेंगे। फिफ्टीन मार्क्स है बट बहुत ही इजी है। एंड लास्ट यूनिट जो कि है हम लोगों का डायग्रामेटिक एंड ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, जो कहने के साथ साथ ही आप लोग समझ जाओगे, जो जिसमें हमारे पास नाइन मार्क्स है और इसमें क्या है diagrams, bar diagram, pie diagram already कर चुके हैं हम लोग, graphical representation, histogram, ogive, frequency curve, तो ये भी तो हम लोग पहले कर चुके हैं। तो इसमें हमारे पास नया इस पेपर पे कुछ भी नहीं है, सब का सब आप लोगों का पढ़ा हुआ है, बस उसको हम लोग थोड़ा सा फिर से एक बार रिवीजन देंगे यहाँ पे। और मान लो आप लोग कि एट नाइन टेन में जो पढ़े हुए हो उसी को फिर से आप लोग थोड़ा थोड़ा यहाँ पे रिवीजन दे देने से ये हम लोग का पेपर पूरा कंप्लीट हो जाता है। और इसमें हंड्रेड मार्क्स है, हम लोग आराम से बिना बहुत ज़्यादा मेहनत किए 80 प्लस स्कोर कर सकते हैं। थोड़ा और मेहनत करें तो हम लोग 90 प्लस भी स्कोर कर सकते हैं। इतना इजी पेपर है। बस वही है, थोड़ा मैथमेटिक्स से प्यार करना पड़ेगा, थोड़ा मैथमेटिक्स से लगाव रखना पड़ेगा। अब अगर हम लोग के मन में ये है कि मैथमेटिक्स अच्छा सब्जेक्ट नहीं है, बोरिंग सब्जेक्ट है, तो फिर हमारे लिए ये प्रॉब्लम करता है, क्योंकि मैथमेटिक्स एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। और सबसे इस, बड़ा इसका फ़ायदा क्या है कि हम लोग रिजल्ट को आंसर से रिजल्ट और रिजल्ट से फिर आंसर तक पहुँच सकते हैं। इसको हम लोग वेरीफाई कर सकते हैं कि हमारा रिजल्ट जो है वो सही है कि नहीं। बाकी किसी पेपर्स में अगर हम लोग आंसर दे रहे हैं तो आंसर सही है या नहीं उसको वेरीफाई करने के लिए हमारे पास ऑप्शन नहीं होता। लेकिन ये पेपर एक ऐसा पेपर है जहाँ पे हम लोग आंसर को वेरीफाई कर सकते हैं ऑन the spot, हम जगह पे ही इस चीज को के आंसर को वेरीफाई कर सकते हैं। ओके, तो आज हम लोग सिलेबस को डिस्कस किए, सिलेबस को समझे। आप लोग एक बार पुराने टॉपिक्स जो हैं, ये टॉपिक्स को एक बार पढ़ पढ़ के कि हमने कहाँ पे पढ़ा है, ये वाला कौन से क्लास में पढ़ा है, ये एक बार आप लोग अगर इसको थोड़ा सा रिवीजन कर दो, थोड़ा सा आप लोग एक घंटा बैठ के ये सब चीजों को अगर एक पेन पेपर को लेके लिख लो कि हाँ क्लास नाइन का ये यूनिट पे हम लोग को ये मिला हुआ था, तो देखोगे कि ये पेपर हम लोग को बहुत ही क्लियर हो जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट क्लास से हम लोग एक एक टॉपिक को स्टार्ट करेंगे करेंगे क्लास को। आज के लिए इतना ही, thank you.